नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, अगर आपकी डिलीवरी भी नवंबर, दिसंबर, जनवरी में या फिर फरवरी में भी होने वाली है तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। देखिए, अगर आपकी डिलीवरी गर्मी के मौसम में होती है तो आपको कुछ अलग बातों का ध्यान रखना होता है, अगर बरसात में है तो कुछ अलग बातों का, और अगर सर्दियों में डिलीवरी होने वाली है तो आपको कुछ अलग बातों का ध्यान रखना होता है। तो अगर आपकी पहली डिलीवरी है तो आपको बहुत सी चीज़ें पता नहीं होंगी, तो अगर आपकी डिलीवरी भी इन टाइम में होने वाली है, इन महीने में होने वाली है, तो ये वीडियो आपके लिए है और आपके बहुत ही काम आने वाली है। तो वीडियो को लाइक कर देना अगर वीडियो पसंद आएगा तो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर लीजिएगा, ठीक है। फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं खान पान के बारे में। तो सर्दियों का खान पान चेंज हो जाता है। आप जो चीज़ें गर्मी में खाती हैं वो सर्दियों में नहीं खाती हैं, और बहुत सारी नई नई चीज़ें आपको मिल जाती हैं जो कि आपको खाना चाहिए। जैसे कि सर्दियों में गाजर मिल जाती है आपको, मूली, शकरकंद और हरे पत्तेदार सब्जियां, मेथी, पालक, बथुआ भर भर के आती हैं और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। तो इस समय जितनी हो सके आप हरी पत्तेदार सब्जियां खाएं, गाजर खाएं, मूली खाएं, शकरकंद खाइए। और आ, क्या होता है कि इस समय हम बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं और ख़ास तौर से प्रेगनेंसी में बहुत जल्दी आपको इन्फेक्शन हो जाता है, सर्दी जुकाम बुखार बहुत जल्दी। तो इसके लिए आपका इम्यून सिस्टम यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है ताकि आप जल्दी से बीमार ना पड़े। आप बीमार पड़ जाती हैं तो अंदर आपका बच्चा भी बीमार हो जाता है, परेशान हो जाता है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, कुछ ऐसा खाना है जिससे कि आपकी इम्यूनिटी अच्छी हो। तो इसके लिए आपको विटामिन सी लेना चाहिए। विटामिन सी अच्छा होता है आपके इम्यून सिस्टम के लिए। तो ये आपको कहाँ मिल जाएगा, संतरा, मौसम्बी, टमाटर और जो भी खट्टे फल होते हैं ना, सब में आपको विटामिन सी मिल जाती है। तो खट्टे फल खाइए, मौसम्बी खाइए, संतरा वगैरह खाइए। बाकी इस समय भी आपको एप्पल वगैरह खाना है, ऐसा नहीं है कि एप्पल नहीं खाना, एप्पल भी खाना है। बनाना आपको अगर सर्दी जुकाम नहीं है तो आप वो भी खा सकते हैं। अनार ज़रूर लेना है क्योंकि इसमें आयरन होती है, तो सब कुछ खाना है। लेकिन सर्दियों वाले जो भी फल और सब्जियां आ रही हैं आपको वो भी भरपूर मात्रा में खाना है। इसके अलावा देखिए सर्दियों में क्या आती है, गुड़। तो अगर आपकी डिलीवरी इस टाइम में होने वाली है तो मतलब ये है कि आपकी प्रेगनेंसी का शायद अभी छठा, सातवां, आठवां या फिर नौवां महीना है, तो इस समय आप आराम से गुड़ खा सकती हैं क्योंकि गुड़ में बहुत ज़्यादा फ़ायदे आपको मिल जाते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट होता है आयरन, जो कि आपके लिए बहुत ज़रूरी है, बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी है। तो आपको आयरन अच्छी मात्रा में आपको गुड़ से मिल जाएगी। तो गुड़ खाइए, गुड़ का बना हुआ गज्जक खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है, मुझे तो बहुत पसंद है और शायद आपको भी होगा, तो गज्जक खा सकते हैं। इसके बाद मूंगफली, मूंगफली भी आपको अच्छी मात्रा में इस समय मिल जाती है मार्केट में, तो मूंगफली ज़रूर खाइए। और रोज़ाना आप एक मुट्ठी, दो मुट्ठी, पचास ग्राम लगभग मूंगफली खा सकती हैं। ज़्यादा मत खाना, नहीं तो फिर नुकसान होगा। और मूंगफली खा के पानी मत पी लेना, क्योंकि ऐसा मैंने बहुत सुना है और ऐसा होता भी है कि मूंगफली खा के पानी पी लो तो सर्दी जुकाम खांसी हो जाती है, ठीक है। तो चलो वो तो अलग बात है। तो आपको ये सारी चीज़ें खानी है, इससे आपको फ़ायदा भी मिलेगा और आपकी डिलीवरी में काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी। अब देखिए जी हेल्प कैसे होगी, क्योंकि इनमें आयरन भी मिल जाता है, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी की आयरन की मात्रा सही होना ज़रूरी है।
इसके अलावा इम्यूनिटी अच्छी रहती है। अगर आप स्ट्रांग रहेंगे तभी तो आराम से डिलीवरी कर पाएंगे। अगर आप बीमार पड़ जाएंगे, सर्दी जुकाम हो गया, बुखार हो गया, कुछ खा नहीं रही, पी नहीं रही हैं, उल्टी करी जा रही हैं या फिर हॉस्पिटल में एडमिट हो गए हैं, तो कमजोरी आ जाएगी, तो दिक्कत होगी, है ना। इसलिए सही होना ज़रूरी है। इसलिए अच्छे अच्छे चीज़ खाइए और जो भी मार्केट में ताज़े फल और सब्जियाँ आपको दिख रही हैं सबको लाओ और सबको खाओ, ठीक है, बहुत फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा देखो जी, आ, जैसा कि आपको मैंने पहले ही बताया है, कुछ चीज़ें आपको हमेशा खानी है, जैसे कि खजूर। खजूर आप आराम से खाइए क्योंकि खजूर में बहुत ज़्यादा आयरन होता है जो कि आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है। तो आप रोज़ाना छः से सात आठ खजूर तक खा सकती हैं। खजूर के अलावा क्या होता है, ड्राई फ्रूट्स। तो इस समय ड्राई फ्रूट्स भी आप अच्छी मात्रा में खा सकते हैं क्योंकि एक तो आपकी प्रेगनेंसी का थर्ड ट्राइमेस्टर है तो गर्भपात होने का खतरा नहीं होता, तो आप आराम से रोज़ाना एक मुट्ठी ड्राई फ्रूट्स खा सकती हैं। और देखिए नॉर्मली आपको रात में पाँच बादाम पानी में डालना होता है, सुबह उठ के खाना होता है छिलका उतार के, लेकिन इस समय आप चाहें तो दो चार बादाम बिना पानी में डाले भी खा सकते हैं क्योंकि बादाम की तासीर गर्म होती है और फ़ायदेमंद भी होती है। तो गर्माहट के लिए आप दो चार बादाम वैसे भी खा सकती हैं। बादाम के साथ आप अखरोट खा सकती हैं, किशमिश, छुआरा, मुनक्का, इसके अलावा काजू, पिस्ता, जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स मिल जाता है आप सबको खा सकते हैं। लेकिन बादाम और अखरोट वगैरह और किशमिश वगैरह आपको डेली खाना चाहिए, ठीक है। तो थोड़ा नियम बना लो कि हमें रोज़ाना थोड़ा बहुत ड्राई फ्रूट ज़रूर खाना है और कोई उससे नुकसान नहीं होगा, बल्कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये खाना है। इसके अलावा देखिए अब क्या है कि आ, कई बार गर्मी के महीने में हम हल्दी वाला दूध पीने से डरते हैं या फिर हम केसर वाला दूध पीने से डरते हैं, लेकिन इस समय आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा गर्म चीज़ें लेनी है तो क्या करो भाई, या तो हल्दी वाला दूध या फिर केसर वाला दूध आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा, हल्दी वाला दूध भी और केसर वाला दूध भी, ठीक है। तो कभी हल्दी वाला कभी केसर वाला दूध इस समय आप ज़रूर पीजिए, केसर का फ़ायदा भी मिलेगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है केसर, और दूध का फ़ायदा भी मिलेगा। हल्दी वाला लेंगे तो हल्दी आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, एंटीबैक्टीरियल होती है, तो बहुत सारे फ़ायदे आपको हल्दी के मिलते हैं। तो जो उनसे अच्छा लगे वो वाला दूध ज़रूर पीजिए, फ़ायदा भी मिलेगा और नॉर्मल डिलीवरी में काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी और आप बीमारियों से भी बचे रहेंगे। इसके अलावा देखिए अब बात आती है कि सर्दियों में हम ना बहुत ज़्यादा चाय पीते हैं, तो चाय पीना अच्छी बात है, दिन में दो कप आप चाय पी लेती हैं, अदरक डाल के मस्त पियो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दो कप से ज़्यादा नहीं होना चाहिए क्योंकि सर्दियों में हमारा मन तो बहुत करता है चाय पीने का, लेकिन कई बार हम कंट्रोल कर लेते हैं, कई बार नहीं कर पाते हैं। तो भाई थोड़ा सा कंट्रोल कर लेना। अगर आपको अदरक वाली चाय पीने का शौक़ है तो कोशिश करें कि दूध कम से कम डालें, चाय पत्ती कम होनी चाहिए, अदरक आप थोड़ा ज़्यादा ले लो कोई बात नहीं। लेकिन अलावा इस समय आप खा सकते हैं च्यवनप्राश। च्यवनप्राश इस समय बहुत सारे लोग खाते हैं, तो आप रोज़ाना थोड़ा सा च्यवनप्राश खा सकती हैं, इससे इम्यूनिटी अच्छी होती है और बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं। इसके अलावा आंवला वगैरह इस समय आपको मिल जाती है तो आंवला वगैरह खाइए। और देखिए ऐसा होता है कि गर्मियों में ना हम बहुत ज़्यादा पानी पीते हैं, लेकिन सर्दियों में हम पानी पीना बंद कर देते हैं। जहाँ हम आठ गिलास पी लेते हैं वहाँ पे हम चार गिलास पानी पीते हैं, लेकिन इस समय आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। सर्दी हो या फिर गर्मी, पानी उतना ही पीना होता है।
लेकिन क्या करना है आपको? करना ये है कि भाई अगर ठंडा पानी हम नहीं पियेंगे तो हम क्या करेंगे? हम गुनगुना पानी पियेंगे, गर्म पानी पियेंगे, लेकिन पानी ज़रूर पीना है, ठीक है। बहुत सारे बॉटल आते हैं जिसमें कि आप पानी भर के रख लो और उसमें पानी गर्म रहता है, तो ऐसा बॉटल ले आइए, उसमें भर के रख लीजिए और इससे आपको अंदाज़ा भी रहेगा कि हाँ मैंने कितना पानी पी लिया है। तो या तो आप बार बार गर्म करके गुना करके पानी पीजिए या फिर बॉटल में भर के पीजिए, लेकिन आपको पानी ज़रूर पीना है लगभग आठ से दस गिलास। इसके अलावा आपको मालूम है कि अंडा या फिर जो लोग मांसाहारी हैं, नॉनवेज वगैरह खाते हैं, मीट वगैरह खाते हैं, तो क्या होता है कि गर्मी में थोड़ा खाने से परहेज करते हैं क्योंकि भाई गर्म होती है तो बहुत सारे लोग डर जाते हैं कहीं दिक्कत ना हो जाए। लेकिन इस समय आप आराम से रोज़ाना दो अंडे खा सकती हैं, उबले हुए अंडे आप रोज़ाना दो खाइए और उसका पूरा फ़ायदा उठाइए। इसके अलावा अगर आप नॉनवेज वगैरह खाते हैं तो हफ्ते में आप एक आध दो दिन नॉनवेज भी खा सकती हैं, तो इससे भी आपको फ़ायदा मिल जाएगा और नॉर्मल डिलीवरी में हेल्प होगी और इम्यूनिटी भी आपकी अच्छी होगी। तो देखो जी, अब आपके खाने पीने की बात हो गई है, ठीक है। बाकी रोज़ाना जो आप खाते हैं दाल चावल रोटी ओट्स दलिया, वो तो खाना ही है, ठीक है। इनके अलावा जो भी आपको मार्केट में फल और सब्जियां मिल रही हैं उन सबको खाइए, ठीक है। और देखो अब बात कर लेते हैं कि आपको इसके अलावा क्या करना है। तो देखो जी, अगर आपकी इस समय डिलीवरी होने वाली है तो आपको इस समय डिलीवरी बैग ले जाना होता है, क्योंकि हॉस्पिटल वैसे तो जाएंगे नहीं, क्योंकि बेबी की डिलीवरी होगी तो आपको अपने लिए कुछ चाहिए, बच्चे के लिए भी चाहिए, तो पहले ही अपना डिलीवरी बैग तैयार कर लें। और डिलीवरी बैग में आपको क्या-क्या ले जाना होता है, अगर बच्चे की बात करें तो देखो बच्चे के लिए गर्म कपड़े ले जाने होते हैं क्योंकि ठंड ज़्यादा है, क्योंकि नवंबर में कम है लेकिन दिसंबर जनवरी में बहुत ठंड हो जाएगी, तो पहले ही ला के रख लीजिए ताकि एकदम से आपको टेंशन ना हो कि क्या लाना है क्या नहीं लाना है। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि आ, पहले कपड़े लेके नहीं आना चाहिए, तो भाई क्या बताओ ठंड में एकदम से बच्चा पैदा होगा, वो कपड़े मांगेंगे तो क्या दोगे, देना पड़ेगा ना, तो एक आध दो जोड़ी मंगवा लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हमने भी लिया था, कोई दिक्कत नहीं होता, ठीक है, और सभी लोग ले लेते हैं। तो डिलीवरी बैग में आपके पास गर्म कपड़े होने चाहिए, जुराब, दस्ताने, टोपी, कंबल, इसके अलावा बनियान, नैपी, डायपर्स, और चाहो तो आप एक छोटा सा बॉटल भी पहले से ले सकते हैं, क्योंकि ऐसा होता है कि कई बार अगर आपकी पहली प्रेगनेंसी है तो एकदम से दूध नहीं आता आपका, तो डॉक्टर फिर आपसे कहते हैं कि बॉटल में दूध करके फार्मूला मिल्क वगैरह बच्चे को दे देना चाहिए, तो वो भी अगर आपके पास है छोटा मोटा खरीद लीजिए। वैसे बहुत सारे हॉस्पिटल के बाहर तो दुकानें होती हैं, लेकिन फिर भी आप चाहें तो ले सकते हैं। इसके अलावा क्या लेते हैं बच्चे के लिए, ड्राई सीड ले सकते हैं, क्योंकि बच्चा बार बार सूसू करेगा तो कोई ड्राई सीड होती है ना, उसमें बच्चे को लिटा दो और बच्चा सूसू करता है तो बच्चे गीले भी नहीं होते हैं, और फिर क्या होता है कि बिस्तर भी गंदा नहीं होता, तो इस वजह से आपको ड्राई सीड एक लेके चलना चाहिए, ठीक है। बाकी तो आप जब घर आ जाते हैं तो उसके बाद आपको बहुत सारी नैपी वगैरह ज़रूरत होती है, बहुत सारे कपड़े लेने होते हैं, बेडशीट वगैरह ज़्यादा खरीदनी होती है, क्योंकि आ, हमेशा तो आप बच्चे को डायपर नहीं पहना के रखेंगे, तो कई बार बच्चे पोटी कर देते हैं, गंदा हो जाता है, ठीक है। मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, गंदा हो जाता है, तो आपके पास दो चार जोड़ी तो होने चाहिए, उससे ज़्यादा हैं तो भी अच्छी बात है, क्योंकि सूखने में टाइम लग जाता है और फिर बार बार गंदा होता है तो दिक्कत हो जाती है, इसलिए आपके पास बेडशीट वगैरह भी ज़्यादा होनी चाहिए, यानी कि जो भी चीज़ें ज़्यादा ही होनी चाहिए, क्योंकि सूखने में बहुत दिक्कत होती है, तो उस हिसाब से आप कपड़े ले आइएगा, ठीक है। बाकी और डिलीवरी बैग की बात करें तो डिलीवरी बैग में आपको अपने लिए क्या लेके जाना है, एक, एक तो आप जो कपड़े पहन के जाएंगी एक वो कपड़ा, बाकी आते टाइम के लिए कपड़ा ले सकती हैं, और हॉस्पिटल वाले तो अपने कपड़े आपको दे ही देते हैं, जब डिलीवरी होती है उसके बाद भी दे देते हैं जब तक आप हॉस्पिटल में रहते हैं। लेकिन फिर भी आपको अपने लिए कंबल वगैरह अगर वहाँ पे उपलब्ध नहीं है तो बहुत सारे हॉस्पिटल वाले देते हैं तो ठीक है, लेकिन नहीं दे रहे हैं तो पूछ लीजिए और लेके जाइए। और ओढ़ने के लिए ओढ़ना, बच्चे को दूध पिलाएंगे तो ओढ़ना चाहिए ना, ताकि बच्चे को आराम से उठा सकें, आप भी ओढ़ के दूध पिला सकें। बाकी स्वेटर वगैरह, जुराब वगैरह और अपने लिए जो भी कंघी वगैरह आपको चाहिए वो ले जा सकते हैं। और जो भी आपके डेली यूज़ का सामान है, ठीक है, आप वो लेके जाइए। बाकी हाँ देखो, मैटरनिटी पैड लेके जाओ, क्योंकि इस समय डिलीवरी के तुरंत बाद ही ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, तो मैटरनिटी पैड आपके पास होना चाहिए। अगर हॉस्पिटल में दे रहे हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आप अपने लिए एक लेके ज़रूर जाओ, ठीक है। और घर के लिए भी मंगवा के रख लीजिए, क्योंकि लगभग डेढ़ महीने तक आपकी ब्लीडिंग होती है और हैवी ब्लीडिंग कम से कम दस दिनों तक होती है, तो इतने में आपको बहुत सारा पैड चाहिए होगा, तो मैटरनिटी पैड बेस्ट होता है काफ़ी हैवी ब्लीडिंग के लिए, तो मैटरनिटी पैड। इसके अलावा अगर आपके पास बहुत ज़्यादा पैंटी है, पुरानी पैंटी है, तो सबको लेके जाओ, क्योंकि एक तो आप धोगे तो सूखेगी नहीं, और पुरानी है, बेकार है, उसको यूज़ करके और फेंक दो, ठीक है। या फिर बहुत सारे डिस्पोजेबल भी आ जाते हैं, उसको यूज़ करो और फेंक दो, तो आप इस टाइप की पैंटी भी खरीद सकती हैं, ठीक है। तो जैसा भी आपको अच्छा लगे आप कोशिश करें कि पैंटी भी अच्छी मात्रा में लेके जाइए ताकि वहाँ पे दिक्कत ना हो। इसके अलावा आपको मालूम है कि सर्दी का महीना है तो चाय पीने का मन करेगा, दूध पीने का मन करेगा गर्म, तो क्या करना है कि वही बॉटल आपको लेके ज़रूर जाना है जिसमें कि पानी या फिर दूध या फिर चाय आपका गर्म रहे। बाकी देखो भाई, बहुत सारे वीडियो हैं जिसमें कि आपको प्रॉपर चीज़ें मिल जाएंगी कि क्या क्या लेके जाना है, कितना लेके जाना चाहिए, तो आप वो देख लेना। बाकी आप मुझसे बनवाना चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपके लिए प्रॉपर वीडियो बना दूंगी। तो ये बात हो गई हॉस्पिटल की। इसके अलावा देखिए, नॉर्मली दिसंबर और जनवरी में काफ़ी ज़्यादा सर्दी रहती है और गर्भवती महिलाओं को ना ज़्यादा ही सर्दी लगती है। तो आपको क्या करना है कि एक ना हॉट पैक आता है, उसमें गर्म पानी भर लो और उसको अपने कमर के नीचे रख लो, कमर की सिकाई कर लो, तो उससे कमर दर्द से राहत मिल जाती है, क्योंकि इस समय बहुत ज़्यादा कमर दर्द की प्रॉब्लम होती है, डिलीवरी के बाद भी आपके काम आएगी। तो क्या करना है कि हॉट पैक रखना है, उसमें गर्म पानी भर लीजिए और उससे आप चाहें तो सिकाई भी कर सकते हैं, मतलब कि ठंड लग रही है तो पैर के नीचे रख लो तो गर्माहट से मिलती रहती है, हाथ पे रख लो तो गर्माहट मिल जाती है। तो मैं तो पूरी सर्दियों में ये काम ज़रूर करती हूँ, डेली का काम है मेरा, पानी भर के रात में आराम से या फिर दिन में भी कई बार उसे लेके बैठ जाओ, आराम से सिकाई करते रहो और मज़े लेते रहो। भाई मुझे तो बहुत पसंद है, इसलिए बड़ी बहन के नाते मैं आपको सलाह देती हूँ कि आप वो ज़रूर रख लेना, ठीक है। डिलीवरी से पहले भी काम आएगा, डिलीवरी के बाद भी, क्योंकि डिलीवरी के बाद कमर में बहुत दर्द होती है, तो उससे सिकाई करेंगे तो आराम पड़ेगा। बाकी आप चाहें तो उससे जब बच्चा लेटा है तो थोड़ा सा वहाँ भी रख सकते हैं ताकि थोड़ी सी गर्माहट हो जाए बिस्तर पे, क्योंकि बिस्तर बहुत ठंडा ठंडा सा हो जाता है ना, तो हॉट हॉट पैक रखने से थोड़ा सा गर्माहट मिल जाएगी बिस्तर पे, फिर बच्चे को लिटा दीजिए, क्योंकि बच्चा बार पोटी करेगा, सुसु करेगा, तो इस वजह से, ठीक है। और हाँ देखिए, आपको इस समय लेके आना है हीटर। हीटर से क्या होगा, एक तो आपका रूम गर्म रहेगा, इसके अलावा क्या होगा कि जब बेबी डिलीवरी हो जाएगी, मतलब कि आपकी डिलीवरी हो जाएगी, तो उस समय भी बच्चे को सर्दी से बचाने के लिए काफ़ी ज़रूरी है। और अगर आपको ज़्यादा सर्दी लगती है तो आप उससे सिकाई भी कर सकते हैं, सेक सकते हैं, क्योंकि गांव वगैरह में तो लकड़ी वगैरह जला के सिकाई कर लो, लेकिन शहर में कहाँ से करें, तो हीटर ही काम आता है। तो आप चाहें तो हीटर भी ला सकती हैं, ये तो नॉर्मल सी बात है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रही हूँ ताकि आपके दिमाग में रहे, है ना। तो ये चीज़ें कर लीजिएगा। और हाँ देखो, अब बहुत इंपॉर्टेंट बात ये है कि आपको इस समय, क्योंकि सर्दी है तो हो सकता है कि आपको रज़ाई से निकलने का मन ना करे और आप टहलना बंद कर दें, आप एक्सरसाइज करना बंद कर दें, तो ये काम बिल्कुल ना करें। इस समय आपको टहलना भी है सुबह शाम और आपको एक्सरसाइज भी करना है। अब देखिए क्या करना है कि अच्छे से कपड़े पहन लीजिए, अच्छे से अपने शरीर को ढक लीजिए, जूते पहन लो, जुराब जुराब तो पहनोगे ही, और दस्ताने पहन लो, अच्छे से अपने आप को कवर करके और जैकेट वैकेट पहन के फिर निकलो और आराम से टहलो। जितना आप पहले टहल लेते उतना ही टहलना है। ऐसा नहीं है कि सर्दी है तो हम टहलना बंद कर देंगे, नहीं करेंगे तो दिक्कत होगी आपकी डिलीवरी में। अगर आप अच्छे से टहलेंगे तो आपको फ़ायदा ही मिलेगा, normal delivery में काफ़ी आसानी हो जाएगी, क्योंकि टहलने से बहुत फ़ायदा होता है। नीचे की मांसपेशियाँ मजबूत बनती हैं, स्ट्रॉन्ग बनती हैं, नीचे की मांसपेशियाँ आपकी डिलीवरी के लिए तैयार होती हैं, मतलब ये, ठीक है। तो ये करना ज़रूरी है। इसके अलावा टहलने से बच्चा भी हेड डाउन पोजीशन में आता है, टाइम पे लेबर पेन आता है और जल्दी से डिलीवरी होती है, तो टहलना है। इसके अलावा एक्सरसाइज भी बहुत ज़रूरी है, आपको मालूम ही है, तो जितना हो सके एक्सरसाइज भी ज़रूर करें, ठीक है। करना नहीं छोड़ना, इस समय करना बहुत ज़रूरी है। तो डॉक्टर से पूछ के जो जो इस समय एक्सरसाइज करनी होती है आप वो एक्सरसाइज भी ज़रूर करें, ठीक है। बाकी आप लोगों को इन्हीं बातों का ध्यान रखना है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से डिलीवरी हो जाएगी। और कुछ भी पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, नमस्ते।